हेलो फ्रेंड नमश्कार अब मैं आपको सूखी चटनी बता रही हूँ नारियल की मैंने कच्छा नारियल तोड़के इसे डेसिकेटड कोकोनट में कनवर्ट किया फिर मैंने आठ से दस मिनट इसे रोस्ट किया ये आप रोस्ट करने के बाद इसे 5-6 महने रख सकते हैं मैं रेसिकेटड होममेड कोकोनट जिसे मैंने ड्राई रोस्ट कर दिया है थोड़ा सा मिर्च पाउडर या साबूत मिर्च लीजिये थोड़ा नमप जितनी जरूरत था आधा चमच मारा मिर्च पाउडर है ये मुंफली पाउडर है जो मैंने ड्राई करके रोस्ट करके उसके पाउडर किया था, ये हमारा है ड्राइ दिंगर, लैसुन और जीरे का मिक्स पाउडर, लैसुन को मैंने रोस्ट करके फिर इसमें डाला था, ये है हमारी भुनीवी चनादाल, अब मैं इन चीटों को मिलाकर पाउडर कर लूँगी, फिर हम करी पत्ता और राई का तवका दे कर इसमें फोरण डाल कर छोड़ देंगे, तो ये आप पांच से छे महीं नहीं रख सकते हैं, ये खराब नहीं होगा, अब मसाला पेशगा है, हमने पैन रख दिया है, तड़के देने के लिए, पैन हमारा गरम हो चुका है, थोड़ा सा ओयल डालेंगे, अब हम इसमें अपनी राई डालेंगे सब्के के लिए, राई हमारी हो गए है, तो पर ही आपने करी पता और दे रहे हैं, हमारा तबका तयार हो गया है, इंस्टेंट ड्राई चटनी के लिए हमारा तबका तयार है, मैंने राई और थोड़ा सा मिर्च करी पता डाल कर तयार किया, इसे हम मिक्स करके रख सकते हैं, पांस से छे महिने, हम इसे मिक्स कर देंगे और एयर टाइप कंटेनर में भर के रख देंगे, तो जब चाहेंगे तब हम इसमें पानी डाल कर थोड़ा सा गरम पानी डाल देंगे, और इसे थोड़ी देर रख देंगे, जितना पतला चाहें उतना पानी डाल सकते हैं, अगर हमारी instant coconut chutney और चनादान mix chutney की रेसिपी पसंद आई हो, तो प्लीज मेरे वीडियो को राइक कीजेगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा, नेक्स्ट रेसिपी के साथ फिर मिल के लिए रेसिवेगा.